Hello friends, welcome to Adda247. जैसा कि आप सब जान रहे हैं कि SBI Clerk का एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक है, थर्ड मई जो है इसका एग्ज़ाम फॉर्म फिल करने का लास्ट डेट है। तो हम मैंने जो है काफ़ी SBI Clerk के ऊपर में काफ़ी वीडियो बनाया जिसमें कि हमने स्ट्रेटजी बताई आपको कहाँ से फॉर्म फिल करना है, SBI Clerk का फॉर्म कहाँ से फिल करना है, क्या क्या और चीज़ें हो सकती है, सारी सारी चीज़ बताई हमने। लेकिन फिर भी जो है बहुत सारे स्टूडेंट्स का जो है डाउट आ रहा है कि क्या कहाँ से फॉर्म फिल करना चाहिए, कट ऑफ क्या रहेगा, स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, या फिर डिफरेंट डिफरेंट जो है नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स जो है कितने हैं नहीं हैं, या फिर और भी डिफरेंट क्वेरीज जो है फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स जो है फॉर्म फिल कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं।
अटेम्प्ट्स अटेम्प्ट्स है कि नहीं, नंबर अटेम्प्ट्स, ये हाँ, कब तक कब तक फिल कर सकते हैं, राइट
तो नंबर ऑफ क्वेरीज जो है बच्चों के ढेर सारे हमारे मेल पे आ रहे हैं। तो आज उन्हीं सारी क्वेरी को रिजॉल्व करने के लिए हम इस वीडियो सेशन में मैं और हमारे साथ सौरभ सर मौजूद हैं।
राइट राइट जी
तो SBI Clerk मतलब ये वीडियो सेशन, आप ये वीडियो सेशन देखेंगे SBI Clerk के रिगार्डिंग जितनी सारी क्वेरी होगी आपका सभी रिजॉल्व हम इस, इस वीडियो सेशन में करने जा रहे हैं।
बिल्कुल। सही बात है,
तो हमारे साथ हैं सौरभ सर। तो हम स्टार्ट करते हैं अपने नंबर ऑफ जो है क्वेश्चंस, जो हमने कुछ जनरल क्वेश्चंस लिए हैं।
बिल्कुल सर।
तो हमारे साथ सौरभ सर हैं।
हम्म एफ ए क्यूज जैसा हम बोल सकते हैं।
सौरभ सर जो है एफ ए क्यूज बोल सकते हैं सर।
हाँ बिल्कुल
तो हम जो है नंबर ऑफ क्वेश्चंस लेंगे और जो है उनका आंसर करेंगे। और मैं ये उम्मीद करता हूँ कि जो भी बच्चे इस वीडियो को देखेंगे उनकी जितनी क्वेरी होगी SBI Clerk के रिगार्डिंग वो सारी क्वेरी इस वीडियो के लास्ट में खत्म हो जाएगी।
राइट हम्म
ठीक है,
बिल्कुल खत्म, जैसे ये वीडियो खत्म होगा आपकी सारी क्वेरी भी खत्म हो जाएगी अपने आप साथ में।
बिल्कुल।
बिल्कुल
तो सर स्टार्ट करते हैं कि सब सबसे पहला क्वेश्चन कि बच्चों का सर ये क्वेश्चन है, क्या SBI Clerk में सेक्शनल कट ऑफ है या नहीं है?
जी सर। हम्म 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 अब सर देखा जाए तो ये जो है बच्चे अक्सर सोचते थे, वो कहते भी थे मुझसे कि सर Reasoning निकल जाता है, English में मतलब क्वांट्स में निकल जाता है, अच्छा स्कोर भी करते हैं, जीए भी आ जाता है, लेकिन सर English की वजह से ना हमेशा कभी प्री में रुक जाते हैं, कभी मेंस में रुक जाते हैं।
बिल्कुल सर।
तो कभी कभी अब कुछ लोगों का कोई और वीक सब्जेक्ट भी रहा होगा, मान लो किसी का क्वांट्स हो सकता है, किसी वो Reasoning में अच्छा है, English ठीक ठाक है, लेकिन क्वांट्स हो जाता है। तो अच्छी बात यह है गाइस कि आप देखो सिर्फ एक सब्जेक्ट में वीक हो वो मैटर नहीं करेगा इस बार, ठीक है, बिकॉज द पॉइंट इज कि अगर आपका ओवरऑल अच्छा जा रहा है, राइट, लेट्स जस्ट से मैं ये नहीं कह रहा हूँ एकदम अटेम्प्ट मत करना, लेकिन अगर आप लिमिटेड अटेम्प्ट करना चाहते हो किसी भी एक सब्जेक्ट में तो आप कर सकते हो। मेनली यहाँ पर जो ओवरऑल आपका स्कोर है वो मैटर करेगा, तो इसीलिए कोशिश आप यही करिएगा जितना अच्छे से, अगर आप Reasoning में अच्छे हो तो उसमें अच्छे से स्कोर करना, क्वांट्स में अच्छे हो तो उसमें अच्छे स्कोर करना, जिसमें भी आपका वीक सब्जेक्ट है तो ये घबराने की जरूरत आपको नहीं है कि यार मिनिमम कट ऑफ तो स्कोर करना ही है, क्वालिफाई करना ही है, ऐसा कुछ नहीं है। There is no sectional cut off, alright. आप जाहिर सी बात है एक अच्छा सा ओवरऑल स्कोर लेकर के आइए and definitely you stand a chance for it.
तो सर बच्चों जैसा कि आपने सौरभ सर ने बताया आपको कि सेक्शनल कट ऑफ नहीं है, आपका जो है टोटल ओवरऑल मार्क्स जो भी आएगा वो काउंट किया जाएगा। तो आप ऐसा नहीं है कि आपको Reasoning में, क्वांट में, English में नहीं है, ऐसा नहीं है, सेक्शनल कट ऑफ नहीं है।
हम्म
आपको टोटल जितने भी मार्क्स आएंगे वो जो है आपका मेन मैटर करेगा। ठीक है, अब एक दूसरा क्वेश्चन सर आता है कि अभी बहुत सारे बच्चे ग्रेजुएट होने वाले हैं, फाइनल ईयर के एग्जाम देने वाले हैं या दे रहे हैं, तो हाँ, तो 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 सर उसका बहुत, बहुत सारे बच्चों का सर क्वेश्चन है कि जो फाइनल ईयर में स्टूडेंट हैं क्या वो अप्लाई कर सकते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल जी। हम्म हम्म मार्च में नॉर्मली होता है ऐसा फाइनल एग्जाम। हम्म
तो सर जैसा कि मैंने देखा, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि थर्टी फर्स्ट अगस्त ट्वेंटी नाइन इस डेट तक जिसका रिजल्ट जो है ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर का अगर आ जाएगा तो आप जो है ये फॉर्म फिल कर सकते हैं, आप ये एग्ज़ाम दे सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल। ओके।
लेकिन थर्टी फर्स्ट अगस्त, मैं ये डेट लिख देता हूँ।
बिल्कुल सर सर मुझको तो ये डेट हमेशा याद रहेगी बिकॉज ये मेरी बहन का बर्थडे है thirty first of August and so definitely guys it's a very good date.
okay,
और अगर आप मान लेते हैं इस तक आपका ग्रेजुएशन पूरा हो जाता है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा यहाँ मैं क्या कह रहा हूँ, ग्रेजुएशन पूरा हो जाता है, राइट।
बिल्कुल
कई लोग सोचते हैं कि सर क्या मार्कशीट प्रिंटिंग की बात हो रही है या किसकी बात हो रही है। देखो जब आपको ग्रेजुएशन का पास सर्टिफिकेट मिलता है and you ultimately become a graduate, ठीक है, उसकी बात हो रही है। मार्कशीट तो होता है कभी बाद में प्रिंट हो जाए, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं।
बिल्कुल,
जब आप ग्रेजुएट हो जाते हो तो आपको एक पूरा सर्टिफिकेट मिलता है, ये उसके तारीख की बात हो रही है, ठीक है।
अगर इस डेट तक आप जो है आपका रिजल्ट फाइनल आ जाता है तो आप ये एग्ज़ाम बिल्कुल दे सकते हो, कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
हाँ बिल्कुल, जैसे ही आप रिजल्ट निकालोगे तुरंत जो है ये आपका आ जाता है सामने। तो ये याद रखो, दिस इज द थिंग. हाँ ये ध्यान रखना, मार्च में मोस्ट प्रॉब्ली ज़्यादातर मेरे ख्याल से सर जितने भी होते हैं इंस्टीट्यूट्स, मोस्ट ऐसा होता है कि मार्च में एग्जाम करते हैं, तो होपफुली रिजल्ट निकल आएगा इससे पहले, तो आप बिल्कुल एग्जाम को भर दीजिए, फॉर्म को भर दीजिए।
हम्म बिल्कुल। अब सर अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये है कि आ, कुछ बच्चों का सर क्वेश्चन है कि मिनिमम क्राइटेरिया एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है एसबीआई क्लरिकल में क्या है, और सर क्या क्या उसमें कुछ परसेंटेज की भी क्राइटेरिया है, जैसे SBI PO या किसी अदर एग्जामिनेशन वगैरह में रहता है, तो क्या उसमें कुछ परसेंटेज के क्राइटेरिया है भी या नहीं है?
हम्म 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 वैसे इस बार तो खैर SBI PO पिछले दो तीन साल से तो नहीं आ रहा, परसेंटेज नहीं लेके आ रहा है।
बिल्कुल। हम्म
और वैसे ही गाइस देखो, अगर मैटर नहीं करता कि अगर आपके फ्रेंड के 75% आए हैं या आपके किसी भाई या बहन के 60% आए हैं और आपके 40% आए हैं तो आप अपीयर नहीं कर सकते हो, ऐसा कुछ भी नहीं है गाइस। अगर आप ग्रेजुएट हो, चाहे 40% है चाहे 90% है, उसका मैटर नहीं करता है। If you are a graduate you are eligible to take the examination, बस सिंपल इज दैट.
मतलब सर कोई भी ग्रेजुएट बच्चा अगर ग्रेजुएट पास हुआ है तो वो एग्जाम दे सकता है।
हाँ बिल्कुल, कोई परसेंटेज क्राइटेरिया नहीं है, किस डिवीजन में आप पा, पास हुए हैं उससे कोई मैटर नहीं है, बस आप ग्रेजुएट होने चाहिए, वो इंपॉर्टेंट है।
सर एक और क्वेश्चन था, क्या इसमें कोई लिमिट है कि नंबर ऑफ लिमिट्स जो है, जैसे नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स जो है, जैसे SBI PO में कुछ रहते हैं कि नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स जो है कोई एक लिमिट रहता है, तो क्या SBI Clerical में भी उस तरीके का कोई लिमिट इन्होंने रखा है या फिर कितने बार भी हम दे सकते हैं?
SBI PO में लिमिटेड होते हैं, बिल्कुल। हम्म सर जाहिर सी बात है, अब अगर हम बात करें तो जो एज ग्रुप होती है वो लिमिटेड होती है, तो जाहिर सी बात है कि ऐसा नहीं है कि ज़िंदगी भर ये <laughs> दे पाएंगे attempts.
हम्म हम्म बिल्कुल
But the point is guys, कोई नंबर ऑफ लिमिट्स नहीं है कि जनरल, जैसे कि SBI PO में कि जनरल चार बार ही दे सकता है मेंस, राइट, ऐसा ऐसा कुछ नहीं है। SBI Clerk में you can take as many attempt as you want, जब तक आप उस एज कैटेगरी के अंदर हो और ग्रेजुएट हो, बाकी सब आप मीट करते हो तो आप अटेम्प्ट दे सकते हो।
बिल्कुल।
इट डज नॉट मैटर, कोई नंबर ऑफ लिमिट्स का लिमिट नहीं है, चाहे कोई भी कैटेगरी हो, इट्स अनलिमिटेड, जितना चाहो उतना दे दो, बस बशर्ते आप ग्रेजुएट हो और उस, उस कैटेगरी में आते हो, एज कैटेगरी में, ये चीज़ है। बिल्कुल।
अब एक चीज़ और था सर, जैसे कि तो काफ़ी बच्चे फॉर्म फिल कर चुके हैं, लास्ट डेट है थर्ड मई का।
जी।
फिर भी मतलब एक जनरल क्वेरी थी कि सर क्या सेंटर जो है, अगर लेट सपोज मैं यहाँ गुजरात से फॉर्म फिल करता हूँ और मैं रहने वाला दिल्ली का हूँ, अगर मैं चाहूँ कि दिल्ली में ही एग्ज़ाम जो है सेंटर दे दूँ, तो क्या मुझे वहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर मिल जाएगा अगर मैं गुजरात से अप्लाई करता हूँ तो?
हम्म हम्म ओके, तो सर ये जो है एक ऐसा डाउट है जो कि टेलीग्राम पे सर मैं हूँ, फेसबुक पे हूँ, तो in fact every second day मैं देखता हूँ ये लोग मुझसे पूछते ही हैं, बिकॉज जाहिर सी बात है सर कि अब बहुत ज़्यादा चीज़ें चेंज हो गई हैं।
हम्म
स्टूडेंट्स जो हैं अब ऐसा नहीं है कि पूरा पढ़ाई घर पे बैठकर ही कर रहे हैं। अक्सर ऐसा होता है कि किसी ना किसी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करने के लिए या किसी और कारणवश जो है उनको दूसरे शहर में जाना पड़ता है।
हम्म हम्म हम्म
तो बच्चों let's just say कि आप जो है वेस्ट बंगाल के रेजिडेंट हैं, ठीक है, मान लेते हैं आपका घर वेस्ट बंगाल में है। अब आप पोस्टेड जो है राजस्थान में है, मान लेते हैं किसी चीज़ से आप राजस्थान में पोस्टेड हो। अब आप ये चाहते हो कि भाई मुझे वापस वेस्ट बंगाल ना जाना पड़े क्योंकि ट्रेन की जो है सीटें नहीं मिल रही है या एरोप्लेन की सीटें नहीं मिल रही है या बस की सीटें नहीं मिल रही है, तो क्या किया जाए? तो बच्चों कोई परेशानी की बात नहीं है, राजस्थान में जो आपके घर के सबसे नज़दीक का सेंटर हो आप उसको फिल करिए, अगर सीट खाली होगी तो आपको मिल जाएगी, आप चिंता मत करो। So the point is that you can definitely fill the centre जहां पर आप हो, उसकी आप चिंता मत करिए।
हाँ, तो आ, सर एक सवाल है बच्चों का, जनरल क्वेरी ये है कि क्या जो है अगर SBI Clerk में बच्चों का सिलेक्शन होता है तो क्या डे वन से सैलरी उनको मिलना स्टार्ट हो जाएगी?
हम्म बिल्कुल।
उनका ट्रेनिंग पीरियड कितने टाइम का होगा या उनको ट्रेनिंग के बाद सैलरी मिलेगी?
हम्म, अब ये जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग सवाल है और मुझको लगता है सब लोग मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनेंगे।
बिल्कुल।
जब पैसे की बात आती है, जब सैलरी की बात आती है, तो भाई डेफिनेटली एवरीबॉडी वांट्स कि यार अच्छी सैलरी मिले, सही सैलरी मिले।
<laughs>
तो गाइस देखो, फर्स्ट ऑफ ऑल सर जो पहला सवाल था आपका, क्या डे वन से सैलरी मिलेगी? डे वन को सैलरी नहीं मिलेगी, सैलरी काउंट होनी शुरू हो जाएगी, है ना।
जी।
ऐसा नहीं कि एडवांस सैलरी आपको एडवांस में मिलेगी, ऐसा नहीं होगा। महीने की मोस्ट प्रॉब्ली छब्बीस से तीस तारीख के बीच में आपको सैलरी मिल जाएगी, ये आप गारंटी रखो। लेकिन हाँ, ऐसा नहीं है कि फ्री में काम करवाएंगे आपसे एसबीआई वाले, ऐसा नहीं होगा आपके साथ। Don't worry, you will be paid even for your training period. अब सर दूसरा सवाल आपका ये था कि सर क्या हमारी जॉब तुरंत परमानेंट हो जाएगी या कुछ परमानेंट में रहेगा? तो जाहिर सी बात है भाई, सरकारी नौकरी है, तुरंत आप परमानेंट नहीं होंगे। स्टार्टिंग के six months it will be a probation period, ठीक है। और वैसे मैं आपको सही बताऊं तो ज़्यादा कुछ फ़र्क होता नहीं है प्रैक्टिकली बात, because I actually I am married to a banker myself, तो इसीलिए मैं बता सकता हूँ आपको कुछ प्रैक्टिकली उतना डिफरेंस होता नहीं है, because you are treated as a banker only.
हम्म
तो ये मत समझिए कि बाकी लोग आपको सेकेंडरी सिटीजन समझेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। आप एक बैंकर के तौर पर ही काम करोगे, वो बस ऑन पेपर रहेगा कि आप प्रोबेशन पे हो और छः महीने, I haven't heard anybody not completing the probation period, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट इसमें है कि आप कर ही लोगे प्रोबेशन पीरियड खत्म आराम से छः महीने से, अगर आप एक अच्छे सिटीजन हो और एक अच्छे बैंकर हो, सिंपल एज दैट, ठीक है। तो दैट्स द थिंग, बिल्कुल सैलरी मिलेगी और प्रोबेशन पीरियड छः महीने का होगा।
अब सर मैं बच्चों का एक और प्यारा सा सवाल उठाना चाहूँगा आपसे कि सर बच्चे सभी तरक्की चाहते हैं, सभी आगे बढ़ना चाहते हैं, तो जो एस Clerk के रूप में बैंक में जाएंगे, क्या वो SBI PO बन पाएंगे या उससे भी आगे उनको प्रमोशन मिल सकता है?
हम्म जी। हम्म।
कितनी संभावना है, क्या परसेंटेज है, क्या चांसेस हैं?
ओके, बिल्कुल, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है सर। कल ही मेरी बात हो रही थी एक स्टूडेंट से, तो वो SBI PO के लिए ट्राई कर रही है, लेकिन उसके तीन अटेम्प्ट हो चुके हैं SBI PO के और इस बार चौथा है।
बिल्कुल।
तो मुझसे वो पूछ भी रही थी सर क्या मुझे SBI Clerk भरना चाहिए, और उसका ऐसा है कि वो हमेशा मेंस में जा जाके फंस जा रही है, उसका ये केस फंस रहा है।
अच्छा, ओके,
तो मैंने उससे कहा हाँ बिल्कुल भरना चाहिए, क्यों नहीं भरना चाहिए, आप ज़रूर बिल्कुल जो है भरिए। और सर एक ऐसा होता है ना कि बच्चों को लगता है कि यार मतलब ये क्लर्क लगा है, वो ऑफिसर लगा है, ऐसा कुछ नहीं है guys. See the point is कि जब आप बैंक के अंदर जाते हो तो आपको ना अपॉर्चुनिटी मिलती ही मिलती है। जायब एंड साहिब दो बहुत बड़े एग्जामिनेशन होते हैं इंटरनल प्रमोशंस के, और ऐसी ही चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो आपका एग्जाम्स होंगे, आईजेपी होगी, इंटरनल जॉब प्रमोशंस होंगे, बहुत सी चीज़ें होती हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आप क्लर्क बने हो तो जिंदगी भर आप क्लर्क ही बन के रहोगे, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। Okay, so definitely once you become a clerk आपके एग्जामिनेशंस होते हैं और उनको क्लियर करते हुए आप ऑफिसर स्केल वन स्केल टू आराम से बन सकते हो, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है, डोंट डोंट थिंक कि आज क्लर्क हूं तो कभी पीओ नहीं बन पाऊंगा, ऐसा कुछ नहीं है। डेफिनेटली आप एज अ क्लर्क ज्वाइन करो, एग्जाम क्लियर करो, आप पीओ भी बनोगे और उससे ऊपर भी जाओगे, ये आप ध्यान रखो।
चलो बच्चों, मतलब सर ने एश्योर कर दिया कि आप SBI Clerk बनते हो तो आप SBI PO भी बन सकते हो, स्केल वन टू थ्री भी आपको जो है प्रमोट आपको हो सकते हो, ठीक है।
हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल
अब सर मैं एक लास्ट में एक लास्ट में सबसे इंपॉर्टेंट सवाल, सबसे इंपॉर्टेंट सवाल जो अभी मतलब है बना हुआ एलपीटी का, अगर मैं बात करूँ लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट, ये क्या है और ये क्या कैसे मतलब क्या ये एप्लीकेबल होगा बच्चों के लिए, तो मैं वो चीज़ पूछना चाहूँगा कि सर एलपीटी जैसे लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट हम कह रहे हैं, तो बच्चों का एक कॉमन सवाल है कि सर मैं अगर किसी अदर स्टेट से फॉर्म अप्लाई करना चाहता हूँ और वहाँ का लोकल लैंग्वेज मुझे नहीं पता, तो क्या मुझे वहाँ से उस स्टेट से अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए?
जी सर। हम्म हम्म ओके हम्म राइट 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 हम्म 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 हम्म
तो सर इस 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 सवाल के ऊपर जो है हमने पहले भी वीडियो बनाया है और मैंने काफ़ी उसके बाद रिसर्च भी किया, उसके बाद जो है फिर काफ़ी बच्चों का क्वेश्चन मैंने मेल का मेल का आंसर्स भी किए।
हम्म ओके हाँ। हम्म
तो मैं इसके बारे में दो लाइन बच्चों को बताना चाहता हूँ।
बिल्कुल प्रैक्टिकली।
अब बच्चों मैं आपको बता दूं, जैसे कि अगर आप गुजरात के रहने वाले हो, ठीक है, अगर आप गुजरात के रहने वाले हो, आपने वहीं से पढ़ाई लिखाई की है, वहाँ का लोकल लैंग्वेज गुजराती है, तो वहाँ का लोकल लैंग्वेज अगर गुजराती है तो आपने टेंथ ट्वेल्थ टेंथ या ट्वेल्थ में किसी भी जो है टेंथ में ट्वेल्थ में आपने Gujarati language as a subject पढ़ा होगा, तो आपको प्रीलिम्स एग्जाम देने के बाद मेंस एग्जाम देने के बाद कोई भी लैंग्वेज का टेस्ट नहीं देना पड़ेगा।
हम्म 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 ओके
अगर आप किसी हिंदी स्टेट से बिलोंग करते हो, आपने वहाँ पे हिंदी पढ़ रखा है, आपको हिंदी का जो है लोकल लैंग्वेज टेस्ट आपको नहीं देना पड़ेगा।
ओके हम्म
लेकिन अगर आप कट ऑफ के मामले से जैसा जैसे किसी कोई कोई स्टेट है, जैसे अगर मैं बात कर लूँ गुजरात है, तमिलनाडु है या फिर आंध्र प्रदेश है, महाराष्ट्र है, यहाँ के कुछ स्टेट्स है जहाँ पे जो है कट ऑफ कम जाते हैं, तो कुछ बच्चे क्या करते हैं कि वहाँ से जो है फॉर्म फिल करने का सोचते हैं, तो मैं आपको बता दूं कि आप ये अगर वहां से फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले मेक श्योर करना पड़ेगा कि आपको वहां का लोकल लैंग्वेज आना चाहिए।
हम्म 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 ओके हम्म
अगर आपको लोकल लैंग्वेज नहीं आएगा तो प्रीलिम्स और मेंस एग्जामिनेशन के बाद जो है आपके लोकल लैंग्वेज टेस्ट होंगे, अगर आप उसमें पास नहीं होंगे तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा।
हम्म हम्म ओके।
तो मेरा सजेशन ये है, मेरा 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 इवन एडवाइस ये है कि अगर आपको अपने स्टेट से फॉर्म फिल करेंगे इवन या जो लोकल लैंग्वेज है, अगर मैं यहाँ दिल्ली का रहने वाला हूँ तो मैं उत्तराखंड से भी फॉर्म फिल कर सकता हूँ, मैं मध्य प्रदेश से भी कर सकता हूँ, बिहार से भी, झारखंड से भी, क्योंकि यहाँ का सभी का लोकल लैंग्वेज हिंदी है।
हम्म बिल्कुल।
लेकिन अगर मैं चाहूँ तमिलनाडु से फॉर्म मुझे फॉर्म फिल करनी है, लेकिन वहाँ का तेलुगु लैंग्वेज है, मुझे नहीं आता तेलुगु लैंग्वेज, तमिल है, तो तमिल वहाँ का जो है वहाँ मुझे तमिल तमिल नहीं आता, तो मुझे अब वहाँ तमिल लैंग्वेज नहीं आता तो मुझे क्या करना है, मुझे वहाँ पे जो है प्रीलिम्स और मेंस एग्जाम के बाद जो है मुझे एलपीटी देना पड़ेगा।
तमिल तमिल तमिल। हम्म
अगर एलपीटी में क्वालिफाई क्वालिफाई नहीं करूँगा तो मुझे बाहर कर दिया जाएगा।
ओके सर, इसके कुछ मार्क्स तो मिलते नहीं होंगे वैसे, क्वालिफाइंग इन नेचर है, क्वालिफाइंग इन नेचर है।
नहीं, मार्क्स नहीं मिलते सर, क्वालिफाइंग इन नेचर है, लेकिन जो है आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा, ठीक है।
ओके ओके ओके, तो सही है
तो ये सबसे बड़ा डाउट था बच्चों का। I guess जितने भी सारे बच्चे के डाउट होंगे ये ये सुनने के बाद I guess सबका क्लियर हो गया होगा ये डाउट जो भी होगा।
बिल्कुल। हम मतलब हर किसी स्टेट से आप फिल नहीं कर सकते हो। अगर जहाँ के रेजिडेंट हो वहाँ का तो एलपीटी नहीं होगा, जहाँ के रेजिडेंट नहीं हो अगर वहाँ जा रहे हो तो जाहिर सी बात है नॉन हिंदी स्पीकिंग स्टेट है एंड ऐसा कुछ है तो आपको एलपीटी देना पड़ेगा।
बिल्कुल।
क्वालिफाइंग इन नेचर है तो आप खुद समझ सकते हो, अगर प्री भी क्वालिफाई कर लिया, मेंस भी क्वालिफाई कर लिया और फिर एलपीटी के ऐसे नहीं रहे निकला और रह गए तो भाई दिल तो टूटेगा, फिर तो काफ़ी प्रॉब्लम होगी। तो ऐसा काम मत करना कि एलपीटी क्वालिफाई नहीं हुआ आपसे, बहुत अच्छा रहेगा।
बस मैं लास्ट में मैं लास्ट में बस आपका ज़्यादा टाइम टाइम ना लेते हुए मैं लास्ट में आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा आपको कि आपको जो है अगर क्योंकि सर एग्ज़ाम ऑनलाइन है, ठीक है, एग्ज़ाम ऑनलाइन है तो आपको जो है प्रिपरेशन के लिए आपको ऑनलाइन टेस्ट सीरीज देनी ही होगी, ठीक है।
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल डेफिनेटली
और सर कहीं ना कहीं आपको एक बुक भी चाहिए होगा कि जहाँ से आप जो है तैयारी ऑफलाइन, क्योंकि हमेशा बच्चा ऑनलाइन टेस्ट सीरीज या ऑनलाइन तैयारी नहीं कर सकता, आपको ये बुक्स चाहिए होगा कि यहाँ जहाँ से आप बैठ के बुक्स पे जो है क्वेश्चंस लगा।
रिवीजन कर सको। हाँ हाँ इससे
एक बार मैं अपनी टीम से कहना चाहूँगा, एक बार आप स्टोर दिखा देंगे मुझे आप एक बार। तो जैसा कि आप बच्चों यहाँ पे देख रहे हैं कि एस बी जैसे टेस्ट सीरीज की मैं बात करूँ तो जो हमारे ADDA247 के जो स्टार फैकल्टीज हैं उनके थ्रू जो है SBI Clerk का हम प्राइम पैकेज लेके आए हैं।
हम्म
इस प्राइम पैकेज में क्या है, आपको फर्स्ट रो में जैसे ही आप टेस्ट सीरीज पे क्लिक करेंगे आप, आपको विजिट करना है store dot Adda four Adda two four seven dot com पे, और जिस जैसे ही आप टेस्ट सीरीज पे क्लिक करेंगे तो आपको फर्स्ट रो में ही SBI Clerk प्राइम आपको दिख जाएगा।
ओके हम्म
इसमें जो है आपका प्रीलिम्स और मेंस दोनों कवर है, और इसमें जो है एक बार आप नीचे नीचे डाउन कर दे आप इसको, और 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 नीचे आए आप, एक बार और नीचे आए।
ओके, थोड़ा नीचे चलते हैं, डिस्क्रिप्शन देखते हैं इसका एक बार।
इसमें आपको ट्वेंटी फुल लेंथ मॉक मिलेंगे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, टॉपिक वाइज टेस्ट भी मिलेगा आपको, इसमें सब कुछ है, मतलब कंप्लीट आपको इसमें पूरा सारे सब कुछ प्रीलिम्स के भी और मेंस के भी, तो कंप्लीट आपको इसमें सारा सब कुछ मिल जाएगा।
ओके हम्म
ऑनलाइन आपको प्रैक्टिस करने के लिए काफ़ी आपको हेल्पफुल होगा, ठीक है। एक बार पब्लिकेशन पे क्लिक कर दीजिएगा सर, मैं पब्लिकेशन का भी बता दूं इसमें बुक्स में क्या हमारे पास अवेलेबल है।
हम्म बिल्कुल।
तो जैसे हम पब्लिकेशन में देख रहे हैं फर्स्ट रो में ही SBI Clerical का जो है बुक्स किट जो हमने लॉन्च किया, इसमें क्या है आपको Reasoning, क्वांट, English और साथ में जो एक मॉक बुक चाहिए होता है, मॉक बुक भी जो है 20 प्लस SBI Clerical का मॉक बुक हमने इसमें साथ में रखा है और बस इसका प्राइस है ट्रिपल नाइन।
बिल्कुल। ओके।
इसमें जो है Reasoning, क्वांट और English और साथ में जो है 20 प्लस SBI Clerical का मॉक बुक मिलेगा। एक बार बैक कीजिएगा आप जरा
मतलब okay let's come back.
Publication, publication पे।
Publication पे आइए, ऊपर आइए। हाँ।
तो एक बार सर और किसी को जिसको अगर 20 प्लस SBI Clerical का सिर्फ मॉक बुक चाहिए तो एक बार हमने जो है मॉक बुक इसमें जो है लॉन्च किया है।
हम्म।
इसमें इसमें हमने क्या रखा है, ट्वेंटी वन हंड्रेड प्लस क्वेश्चन रखा है विथ हंड्रेड प्लस सॉल्यूशन, मतलब 20 प्लस जो है मॉक है इसमें।
ओके। पक्का।
इसमें जो 17 प्लस जो है SBI के 17 मॉक है SBI Clerical के, चार जो है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस रखे हैं हमने और साथ में हमने इसका डिटेल सॉल्यूशन दिया है।
राइट राइट। तो मतलब ये अच्छा अच्छा इंपॉर्टेंट बात ये है कि यहाँ पर हंड्रेड परसेंट सोल्यूशंस हैं, आंसर्स नहीं है, सॉल्यूशंस हैं।
बिल्कुल हंड्रेड हाँ बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सॉल्यूशन है, डिटेल सॉल्यूशन है और साथ में जो है आपको चार प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन 2016, 2018 के जो भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस होंगे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी मिलेंगे आपको।
बिल्कुल। हम्म। प्रैक्टिकल एग्जाम्स के भी है।
ठीक है, एक बार दोबारा स्क्रीन पे ले आइएगा।
बहुत ही बढ़िया। ओके आइए बोर्ड पे आ जाते हैं। बिल्कुल।
तो बच्चों आप जैसा कि देख रहे हैं कि आपको store dot Adda two four seven dot com पे आपको विजिट करना है। मैं एक बार दोबारा लिख दूँ अगर ये क्लियर विजिबल नहीं हो रहा है तो आपको जो है विजिट करना है
हम्म। Store S T O R E Adda A double D A two four seven dot com.
store dot two four seven dot com पे। ठीक है, अब एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन सर मैं बच्चों को दे दूं क्योंकि वो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है सर कि सर जैसे कि हमारा मंथ एंड चल रहा है और काफ़ी एग्ज़ाम भी हमारे नज़दीक हैं, तो सर हमने क्या किया है कि हम दो दिन का जो है, दो दिन को दो दिन के लिए बच्चों को हम एक सेल लेके आए हैं, मंथ एंड सेल है हमारा, उसमें जो है हम सारे test series, live batches, video courses और जो भी हमारी चीज़ हमारे पास हमारे स्टोर पे हमारे पास अवेलेबल है सब पे जो है हम 25% डिस्काउंट ऑफर कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सर, बता दीजिए। जाहिर सी बात है। अच्छा ओके। हम्म बहुत अच्छी बात है तो।
मतलब जितने सारे हमारे लाइव बैच हैं, वीडियो कोर्स है, टेस्ट सीरीज है, पब्लिकेशन है, चाहे आप SBI की तैयारी कर रहे हो, SBI Clerk की तैयारी कर रहे हो, SBI PO की तैयारी कर रहे हो, इवन LIC की तैयारी कर रहे हो, तो आप सब पे, आप सब पे जो है 25% आपको ऑफ मिलने वाला है।
जाहिर जाहिर सी बात।
और इसमें आपको क्या करना है, इसमें अप्लाई करने के लिए आपको एक कोड अप्लाई करना है, एग्जाम 25 मैं बोर्ड पे लिख देता हूँ आपको।
हम्म बिल्कुल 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 बिल्कुल।
ये जो है आपका एग्जाम 25 कोड आपको अप्लाई करना है, आपको जो है 25% का जो है डिस्काउंट आपको ऑफर हो जाएगा।
हम्म
बच्चों मैं आपको बता दूं कि ये ये जो ऑफर है बस आज और कल के लिए है, तो आप लेट ना करें।
ओके।
आप SBI Clerk की, SBI PO या जिसकी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको वीडियो कोर्स है, लाइव बैचेस है, टेस्ट सीरीज है, पब्लिकेशन है, सब पे जो है आपको 25% ऑफ मिलेगा।
हम्म बिल्कुल।
आपको कोड लगाना है एग्जाम 25।
थर्टीएथ अप्रैल को ये ऑफर एक्सपायर कर जाता है, ये ध्यान रखिएगा।
बिल्कुल थर्टी ऑफर को आपको जो है ऑफर एक्सपायर हो जाएगा। फिर भी इन केस आपको कोई भी क्वेरी होगी, इवन सर से भी कुछ पूछना होगा, मेरे से कुछ क्वेरी है, एग्जाम से रिलेटेड कोई क्वेरी है, जो भी हमने इस सेशन में बात की, और भी आपको कोई क्वेरी है तो मैं आपको एक मेल आईडी प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप उस मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं।
हम्म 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 हम्म
जो भी मेल होगा मेरे लिए या सर के लिए मैं सर को फॉरवर्ड कर दूंगा।
हम्म बिल्कुल।
तो मेल आईडी है बच्चों Aniket dot Kumar at the rate Adda two four seven dot com.
Adda247.com बिल्कुल, बहुत ही अच्छा रहेगा।
ये मेल आईडी है बच्चों, आप जो है जो भी सर के सर से क्वेरी होगी, मेरे से क्वेरी होगी, आप जो भी होगा मैं आप सर को फॉरवर्ड कर दूंगा या मेरे मेरे से क्वेरी होगी मैं उसका आंसर कर दूंगा, जो भी क्वेरी होगी आपको।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो मेल मेल आईडी है बच्चों Aniket dot Kumar at the rate Adda two four seven dot com. और ये आप ध्यान रखना, ये आज और कल के लिए ऑफर बस वैलिड है, उसके बाद आप एक ऑफर का वैलिड उठाएं, फ़ायदा उठाएं और जो है एग्जाम की प्रिपरेशन तैयारी अच्छे से करें।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल। That was all guys. This is uh, Aniket and Saurabh signing off. Peace out.
Thank you, all the best.